Welcome to outstandingeduction। तो आज के इस वीडियो क्लास में डिग्री part 2 एग्जामिनेशन 2022 physics subsidiary का आज हम आंसर की देखेंगे। जो एग्जाम आपके सेकंड सिटिंग में जो एग्जाम आपके सेकंड सिटिंग में 9/1/2023 को पेपर हुआ है physics subsidiary का, उसका हम आज आंसर की दिखाएंगे। इसमें टोटल 75 क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं, उसमें से हम आपको श्योर क्वेश्चन बताएंगे। जितने भी हम आपको क्वेश्चन बताएंगे यहाँ पे राइट आंसर बताएंगे। जो भी क्वेश्चन मुझे डाउट होगा वो हम आपको पहले ही बता देंगे। अगर आपको कह दिया कि वो राइट आंसर है तो बिल्कुल वो राइट आंसर है, क्योंकि वीडियो अपलोड करने में थोड़ा टाइम हुआ है, लेकिन आपको क्वेश्चन बिल्कुल श्योर बताएंगे, एक भी क्वेश्चन हम आपको गलत नहीं बताएंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि हमारा क्वेश्चन यहाँ पे क्या है। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन आपको क्या पूछा गया था, ठीक है। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, watch which of the following which of the following belongs to physical optics. तो यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा इंटरफेरेंस। तो फर्स्ट का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, ओके। अब आइए हम चलते हैं सेकंड क्वेश्चन देखते हैं क्या है। यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन है, on reflection from denser to rarer medium the path difference introduced is. तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा लेमडा बाई टू। यहाँ पर टू का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। In Young's double slit experiment the distance between two consecutive dark fringes beta is. तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा B, D lambda by D, ठीक है। यहाँ पर राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। एक भी क्वेश्चन हम आपको यहाँ पे गलत नहीं बताएंगे, जो भी क्वेश्चन बताएंगे वो श्योर क्वेश्चन आपको सही क्वेश्चन बताएंगे, क्योंकि आप जानते हैं वीडियो यहाँ वीडियो अपलोड करने में थोड़ा टाइम हुआ है, लेकिन हमने एक एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से श्योर होकर आपको यहाँ लेके आए हैं, ठीक है। जो भी क्वेश्चन में डाउट होगा वो हम आपको पहले ही बता देंगे, ठीक है। और जो श्योर क्वेश्चन है उसको हम राइट आंसर आपको जरूर बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे फोर क्वेश्चन है, in Lloyd mirror experiment the condition condition for maximum intensity is. देखिए इसका भी right answer lambda D by D ही हुआ, ठीक है। फोर का राइट आंसर आपका बी बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं फाइव क्वेश्चन क्या है। यहाँ पे interference in thin films for transparent system in the path difference is. तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा two mu T cos R. यहाँ पे राइट आंसर फाइव का आपका सी हो जाएगा। आइए हम चलते हैं सिक्स क्वेश्चन में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं सिक्स क्वेश्चन क्या है, which of the following does not show any interference pattern. यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका, यहाँ पे राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, एक्सक्लूसिवली द थिन फिल्म, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं सेवन क्वेश्चन क्या है, the main principle of interference is. तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सुपर पोजिशन प्रिंसिपल, ठीक है। तो सेवन का राइट आंसर आपका बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं एट क्वेश्चन देखते हैं, zero order fringe can be identified using. तो यहाँ पर राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, व्हाइट लाइट, ओके। अब आइए हम चलते चलते हैं नाइन क्वेश्चन देखते हैं। If plane mirror in used in place of glass plate in Newton's rings experiment then, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा C, no fringe are seen. तो यहाँ पर राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं टेन क्वेश्चन देखते हैं, fringes of equal thickness are also called is. तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हैंगर्स फ्रिंज। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा ए, टेन का राइट आंसर आपका ए होगा।
आइए हम चलते हैं इलेवन क्वेश्चन में, देखते हैं ए जोन प्लेट हैज, यहाँ पे राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, a number of focal length, ठीक है, राइट आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं ट्वेल्व क्वेश्चन देखते हैं, the principal focal length of a zone plate is given by, यहाँ पर हो जाएगा R square N by N lambda, तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ए हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं थर्टीन क्वेश्चन देखते हैं, ए जोन प्लेट हैज, यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे राइट आंसर आपका सी राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा, थर्टीन का राइट आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। आइए हम चलते हैं फोर्टीन क्वेश्चन में देखते हैं, in case of diffraction at narrow wire the fringe width, यहाँ पर राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, inversely proportional to the diameter of the wire, ठीक है, तो फोर्टीन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फिफ्टीन क्वेश्चन देखते हैं, the experi-, the experimental setup giving Fraunhofer diffraction due to a single slit is completely immersed in water the fringe system E, यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा बी विल कॉन्टैक्ट। अब आइए हम चलते हैं देखते हैं सिक्सटीन क्वेश्चन क्या है। यहाँ पर if A plus B is the grating element, lambda the wavelength of light and the order of spectrum and theta the angle of diffraction in plate diffraction grating the grating then the grating formula is given by. तो राइट आंसर हो जाएगा A plus B into sine theta equal to N lambda. तो राइट आंसर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा। आइए हम चलते हैं सेवनटीन क्वेश्चन देखते हैं, as as the number of slits in a plate diffraction grating increasing the principal maximum becomes, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा B sharper and more intense, ठीक है, सेवनटीन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। आइए हम देखते हैं एटीन क्वेश्चन क्या है, magnetostatics is also known as, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए स्टैटिक मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, एटीन का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। आइए हम चलते हैं देखते हैं नाइनटीन क्वेश्चन किया है, electromagnetic waves are the produced is, यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑल ऑफ द एबव, तो नाइनटीन का राइट आंसर आपका डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आइए हम चलते हैं देखते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन क्या है, the direction of propagation of electromagnetic wave is given by, यहाँ पर राइट आंसर आपका डी हो जाएगा ई गुने बी। आइए हम चलते हैं twenty one question, the relation between electric field E and magnetic field induction B in the electromagnetic wave is, तो यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा डी, ई बराबर बी बटे सी स्क्वायर। अब आइए हम चलते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन देखते हैं, twenty two question, the Poynting vector is, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ई गुने ई, ई गुने एच, ट्वेंटी टू का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। आइए हम देखते हैं ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन क्या है, the ratio of electric field E and magnetic field vector H has the dimension of, तो यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा रेसिस्टेंस, ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर आपका ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आइए हम देखते हैं ट्वेंटी फोर क्वेश्चन क्या है, in electromagnetic wave the phase difference between electric and magnetic field vectors E and B, यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा ए जीरो। अब आइए हम चलते हैं देखते हैं ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन क्या है, which of the following electromagnetic wave has the highest wavelength, तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा माइक्रोवेव्स, ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर आपका डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन देखते हैं, the minimum frequency limit of X-ray spectrum depends upon, यहाँ पर हो जाएगा kinetic energy of incident electron, यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर आपका बी बिल्कुल डी, सॉरी हाँ यहाँ पे बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं twenty seven question, the frequency of any line in Characteristics X-ray spectrum is directly proportional to, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा A atomic number of the target element. अब आइए हम चलते हैं, देखते हैं 28 क्वेश्चन क्या है। 28 क्वेश्चन है, an X-ray tube operators and the 2000 K E V, what is the energy of the most electric X-ray photon is. यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सी, 28 का राइट आंसर आपका सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं 29 क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following has the highest frequency, यहाँ पर हो जाएगा एक्स रे। तो 29 का राइट आंसर आपका सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं 13 क्वेश्चन का, the intensity of X ray is determinant by, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा फिलामेंट करंट। 30 का राइट आंसर आपका ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं 31 क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following can be used in a vibrational analysis of the structure, तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा ए लेजर। अब आइए हम चलते हैं 32 क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is used in atomic clocks, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा क्वार्ट्ज। 32 का राइट आंसर आपका बिल्कुल, 32 का राइट आंसर आपका बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं 33 क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following can be used for the generation generation of laser pulse, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा N D Y A G laser. 33 का राइट आंसर आपका डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं 34 क्वेश्चन देखते हैं। How many types of the source optical are available, यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा सी 3। अब आइए हम चलते हैं 35 क्वेश्चन देखते हैं। How many way radiation emission producer occur, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए 2। ओके, अब आइए हम चलते हैं 36 question, the second law of thermodynamics is applicable of, यहाँ पर हो जाएगा four Thomson effect only. 36 का राइट आंसर आपका बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं 37 क्वेश्चन देखते हैं। थॉम्सन कोफिशिएंट इज, यहाँ पर हो जाएगा कैन आइदर बी पॉजिटिव और नॉट और निगेटिव। 37 का राइट आंसर आपका सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं 38 क्वेश्चन देखते हैं। The charge flowing through a moving coil ballistic galvanometer is proportional to, यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा ए थीटा। अब आइए हम चलते हैं 39 क्वेश्चन देखते हैं। डैम्पिंग इज मस्ट इन, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा did bit galvanometer, did bit galvanometer, तो यहाँ पर राइट आंसर आपका बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर आइए देखते हैं 40 question, charge is measured by, यहाँ पर हो जाएगा ए बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर, तो 40 का राइट आंसर आपका सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं 41 का क्वेश्चन देखते हैं। Natural temperature of thermocouple is the temperature of temperature at which which the thermo E M F, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इज मैक्सिमम। 41 का राइट आंसर आपका ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं 42 क्वेश्चन देखते हैं। The power of factor is the circuit in the zero if it in contains, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इंडक्टेंस। 42 का राइट आंसर आपका ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं 43 क्वेश्चन देखते हैं। If theta is phase phase angle between the current and voltage is a circuit, the power factor is equal to, यहाँ पर राइट आंसर आपका ए हो जाएगा कॉस थीटा।
अब आइए हम चलते हैं फोर्टी फोर क्वेश्चन देखते हैं, वर्टलेस करंट इज, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए एन एमेजेशन, ठीक है। फोर्टी फोर का राइट आंसर आपका ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फोर्टी फाइव क्वेश्चन देखते हैं, एक current is current is worthless when the angle of phase between it and the applied E M F, तो यहाँ पर राइट आंसर फोर्टी फाइव का राइट आंसर आपका बी नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फोर्टी सिक्स क्वेश्चन देखते हैं, a watt meter is the use to measure in AC current is, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी इलेक्ट्रिकल एनर्जी। अब आइए हम चलते हैं फोर्टी सेवन क्वेश्चन देखते हैं, in a parallel resonant circuit at resonance, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा the voltage is maximum. Forty seven का राइट आंसर आपका बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फोर्टी एट क्वेश्चन देखते हैं, the time period of resonant oscillation of an L C R circuit is, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा A two pi root under L C. अब आइए हम चलते हैं फोर्टी नाइन क्वेश्चन पर, the time constant of circuit containing a capacitance C and the resistance R is the given by, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी नाइन का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा सी आर। अब आइए हम चलते हैं देखते हैं फिफ्टी क्वेश्चन क्या है, a condenser of capacity C is the charge through a resistance R by a cell of E M F E the condenser collects the maximum charge is, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा whose value is the given by E C, तो यहाँ पर फिफ्टी का राइट आंसर आपका सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम फिफ्टी वन क्वेश्चन देखते हैं, in A C wave is known as, यहाँ पर हो जाएगा अंडररेशनल वेव, तो यहाँ पर राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फिफ्टी टू क्वेश्चन देखते हैं, impedance is the composed of, तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा C resistance on the reactance, तो फोर्टी टू का राइट आंसर आपका सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फिफ्टी थ्री क्वेश्चन पर देखते हैं, a curie is the stand unit of the radioactive is value is, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सी थ्री पॉइंट सेवन गुणे टेन का पावर दस डायस्टेन पर सेकेंड। चलिए आप देखते हैं फोर्टी फोर क्वेश्चन, यहाँ पर है radioactive is the phenomenon associated with, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सी फिजन ऑफ न्यूक्लियर, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं देखते हैं फिफ्टी फाइव क्वेश्चन क्या है, the radioactive decay is expressed by the equation, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए एन इलेक्ट्रॉन। अब आइए हम चलते हैं फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन देखते हैं, the moment of a photon is P, the corresponding wavelength is, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा लैम्डा बाय पी। फिफ्टी सिक्स का राइट आंसर आपका ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं फिफ्टी सेवन क्वेश्चन देखते हैं, the value of the Planck constant is, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ए। अब आइए हम चलते हैं फिफ्टी एट क्वेश्चन देखते हैं, the mass of the photon at rest is, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जीरो। अब आइए हम चलते हैं फिफ्टी नाइन क्वेश्चन पे, a nucleus represented by the symbols Z X power A has, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा B Z protons and A Z neutrons. अब आइए हम चलते हैं सिक्सटी क्वेश्चन क्या है, the energy equivalent to, equivalent to one A M U, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पे राइट आंसर नौ सौ इकतीस एम ई भी सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं सिक्सटी वन क्वेश्चन पर, which rays are positively charge particle, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बीटा रेज, सिक्सटी वन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं सिक्सटी टू क्वेश्चन पर, द सोर्स ऑफ एच, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डी बी, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं sixty three question, the idea of displacement current is due to, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मैक्सवेल।
सिक्सटी थ्री का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। The energy density in static magnetic field is, इसका right answer W M equal to one बटा two B square me mu, right answer इसका सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर का राइट आंसर बी हो जाएगा। अब आइए हम चलते सिक्सटी फाइव क्वेश्चन पर, which, which one is correct, यहाँ पर राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। अब आइए हम चलते सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन पर देख लेते हैं। Permeability mu in a magnetic phenomenon in, in analogous to one of flowing is electric phenomenon, तो राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा रेसिस्टेंस। सिक्सटी सिक्स का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। अब आइए हम चलते सिक्सटी सेवन क्वेश्चन किया है, reluctance is the measured in, right answer हो जाएगा ए एम्पियर बाय वेबर। अब आइए हम चलते सिक्सटी एट क्वेश्चन पर, the time for recovery to threshold is called, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी रिकवरी टाइम। अब आइए हम चलते हैं सिक्सटी नाइन क्वेश्चन देखते हैं, the dead time of the scintillation counter is, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा वेरी स्मॉल ए। अब आइए चलते सेवेंटी क्वेश्चन पर देखते हैं, of binding energy of neutron is the two point two three M E V, the mass effect in the A M E will be, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डी। अब आइए चलते सेवेंटी वन क्वेश्चन पे, for the stability of the any nucleus, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा binding energy per nucleon will be more, seventy one का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। अब आइए हम चलते सेवेंटी टू क्वेश्चन देखते हैं, radioactive decay depends on temperature, तो यहाँ पर राइट आंसर आपका ए हो जाएगा सेवेंटी टू का ए। अब आइए हम चलते सेवेंटी थ्री क्वेश्चन देखते हैं, diamagnetic substance are the attracted by magnetic field, the attraction is, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जीरो, सेवेंटी थ्री का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अब आइए हम चलते सेवेंटी फोर क्वेश्चन देख, देखते हैं, above Curie temperature ferromagnetic substance becomes, यहाँ पर राइट आंसर ए हो जाएगा पारामैग्नेटिक। अब आइए हम चलते seventy five question, which one is not correct, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा B by mu zero into one plus X H, तो यहाँ पर राइट आंसर सेवेंटी फाइव का राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर बी, बिल्कुल करेक्ट आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर हम आपको सेवेंटी फाइव क्वेश्चन के राइट आंसर यहाँ पे बताएं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल था, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching this video.